कल की वीडियो में हमने जाना था share market क्या है, शेयर क्या होता है, शेयर कितने प्रकार के होते हैं, शेयर कैसे खरीदे जाते हैं, साथ ही share market से पैसे कैसे कमाएं। इन पांच क्वेश्चंस के हमने बहुत सरल भाषा में कल आपको आंसर्स दिए थे और आज की इस वीडियो में मैं लाइव आपको फिर से share market में शेयर को Buy Or Sell करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक और न्यू वीडियो में। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट ज़रूर कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शेयर को Buy Or Sell करने के लिए आपके पास एक deemat account का होना बहुत ज़रूरी है।
तो दोस्तों सबसे पहले हम आएंगे अपने upstox के अकाउंट में, जहां से हमें शेयर को Buy Or Sell करना है। यहाँ पर मैंने upstox एप्लीकेशन ओपन कर दिया है। दोस्तों एप्लीकेशन का इंटरफेस जो है काफ़ी सरल देखने को मिलेगा आपको। सबसे पहले हमें दोस्तों किसी भी शेयर को बाय करने के लिए फंड ऐड करना पड़ता है। उसके लिए दोस्तों हम सबसे पहले यहाँ फंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऐड फंड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जितना भी अमाउंट ऐड करना है आप मिनिमम यहाँ पे सौ रुपये ऐड कर सकते हो। सौ रुपये डालने के बाद आप यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करोगे, आपको किस पेमेंट ऑप्शन के थ्रू पे करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। गाइस जैसे ही आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, हाँ ये एप्लीकेशन आपको पेमेंट वाले ऑप्शन पे रिडायरेक्ट कर देगा और उसके बाद यहाँ पर आप अपना फंड ऐड कर लें। गाइस उसके बाद आपने जितना भी फंड ऐड किया है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और आप चाहो तो उसे इंस्टेंट विड्रॉ भी कर सकते हो। यहाँ पर कोई टर्म्स एंड कंडीशंस नहीं है, बस आपके हंड्रेड के हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे होने चाहिए विड्रॉ करने के लिए। तो उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि किसी भी शेयर को बाय एंड सेल कैसे किया जाता है। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर वॉच लिस्ट पे क्लिक करना होगा।
दोस्तों
वॉच लिस्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर किसी भी शेयर की प्राइस देख सकते हो, जैसे कि एस सी सी की प्राइस उन्नीस रुपये पाँच पैसे और आर पावर की प्राइस सोलह रुपये बाईस पैसे। अगर हमें आर पावर की शेयर को ख़रीदना है तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इस शेयर का अप एंड डाउन भी यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हम हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा।
एंड गाइस इन चीज़ों को आपको अच्छे से समझ लेना है, जैसे कि यहाँ पर डिलीवरी एंड इंट्राडे का मतलब क्या होता है। दोस्तों डिलीवरी का मतलब वो यहाँ पे होता है कि आप किसी भी शेयर को अगर बाय करते हो तो आप उस शेयर को अनलिमिटेड टाइम के लिए होल्ड करके रख सकते हो और जैसे ही उस शेयर का प्राइस हाई होता है तो आप वहाँ पे उसे सेल करके प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर वहीं पे अगर आप इंट्राडे सेलेक्ट करके यहाँ पे किसी भी शेयर को बाय करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपको वो शेयर सेम डे ही सेल करना होगा। अगर आपने सेल नहीं किया तो दोस्तों आपका शेयर जो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, चाहे आपको उसमें प्रॉफिट हो या फिर लॉस। दोस्तों सेकंड ऑप्शन जो मिलता है वो आपको यहाँ पर क्वांटिटी सेलेक्ट करनी है, आप जितने शेयर खरीदना चाहते हो वो यहाँ पर डाल सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आप ऑर्डर टाइप पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं। पहला ऑप्शन जिनमें से है लिमिट। दोस्तों लिमिट का मतलब होता है कि आप यहाँ पर किसी भी शेयर को लिमिट यानी कि प्राइस की लिमिट से ख़रीद सकते हो। जैसे कि अभी यहाँ पर
इस शेयर की कीमत सोलह रुपये बीस पैसे चल रही है। अगर आप इसे सोलह रुपये में ख़रीदना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लिमिट पे सेट करके यहाँ पे सोलह रुपये प्राइस डाल देनी है। जैसा कि यहाँ पर प्राइस वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको सोलह रुपये डाल देनी है और रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। गाइस जैसे ये शेयर की कीमत सोलह रुपये आती है, ये ऑर्डर आपका कंप्लीट हो जाएगा। आपका शेयर जो है बाय होके आपके पोजीशन ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा।
गाइस सेकंड ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको मार्केट का मिलता है, जिसका मतलब होता है कि जिस शेयर की प्राइस जितनी चल रही है आप उसी प्राइस पे उस शेयर को ख़रीदोगे, ना कम ना ज़्यादा। एंड रिव्यू ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद आप, आप अपने ऑर्डर को कंप्लीट कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपने कोई भी शेयर डिलीवरी ऑप्शन पे सिलेक्ट करके बाय किया है तो 24 आवर्स के बाद वो आपको होल्डिंग्स वाले ऑप्शन में देखने को मिल जाएगा। उसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले पोर्टफोलियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर होल्डिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आप किसी भी शेयर को सेल करना चाहते हो उसके लिए आपको उसी शेयर पे क्लिक करना है एंड गाइस क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। एंड गाइस यहाँ पे सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ पिन वगैरह सेट करने होते हैं जिन्हें आप बड़ी आसानी से सेट कर सकते हो।
दोस्तों
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट ज़रूर कर लेना। मिलते हैं कल एक और न्यू वीडियो में।